दोस्तों कार्यपालिका की एक और वीडियो सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं राष्ट्रपति के बारे में कि राष्ट्रपति के क्या पावर्स होते हैं दोस्तों, उनके पास काम क्या होते हैं, उनके विशेषाधिकार क्या होते हैं, राष्ट्रपति कैसे चुने जाते हैं, उनको कैसे हटाया जा सकता है, या फिर हम लोग राष्ट्रपति के बारे में और भी बहुत सारी बातें करेंगे जो कुछ भी आपके चैप्टर में दी हुई हैं। इसके अलावा दोस्तों हम लोग और भी बात करेंगे उपराष्ट्रपति के बारे में, यानी कि ये वीडियो सीरीज में आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि ये video lecture आपके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने वाला है। लेकिन अगर आपने इस चैप्टर के दोस्तों कोई और पार्ट अभी तक नहीं देखे तो आपको जाकर के जो है डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, देख सकते हैं, वहां पर आपको नोट्स, वीडियोस, लेक्चर और भी सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज तरीके से देखने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं हम लोग राष्ट्रपति के बारे में। अपने देश में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों हैं, आपको पता हुआ। जो राष्ट्रपति है ना दोस्तों, वो हमारे देश के औपचारिक प्रधान होते हैं। इसका मतलब ये है कि हमारे देश का जो मुख्य जिम्मा होता है, जो मुख्य कार्य शासन प्रणाली होती है दोस्तों, वो प्रधानमंत्री के हाथों में होती है और उनके मंत्रिपरिषद के हाथों में होती है। ऐसे में हमारे राष्ट्रपति की जिम्मेदारियां बहुत कम होती हैं, लेकिन फिर भी वो बहुत ज़्यादा जरूरी हमारे सरकार का एक अंग है। आइए आगे धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग बढ़ते जाएंगे आपको चीज़ें समझ में आती जाएंगी। लेकिन सबसे पहले हम लोग ये बात करते हैं कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे किया जाता है, फिर हम बात करेंगे उनके और भी टॉपिक्स पे। देखिए राष्ट्रपति का जो चुनाव दोस्तों पाँच वर्षों के लिए किया जाता है और ये जिस तरीके से किया जाता है इसको बोलते हैं एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा। मतलब अप्रत्यक्ष तरीके से दोस्तों यहाँ पर चुनाव होता है। इनको चुनने वाले कोई भी आम नागरिक नहीं होते, मतलब हम लोग वोट नहीं दे सकते तो कौन वोट दे सकता है? हम लोग जिनको चुनते हैं वो वोट दे सकते हैं, विधायक लोग वोट दे सकते हैं दोस्तों, सांसद जो होते हैं वो वोट दे सकते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। इसका मतलब राष्ट्रपति का चुनाव दोस्तों आम नहीं होता है, वो एक खास प्रक्रिया द्वारा खास तरीके से किया जाता है। राष्ट्रपति एक बार बन जाने के बाद में दोस्तों उनको हटाया नहीं जा सकता है। इनको हटाने के लिए एक ही कंडीशन होना चाहिए। पहले भाई आप किसी को अगर चुनेंगे फिर उनको हटाएंगे तो हटाने के लिए जो है कंडीशन देनी पड़ेगी। वो कंडीशन राष्ट्रपति के लिए क्या होगी कि अगर वो उल्लंघन करते हैं सरकार का, सॉरी वो उल्लंघन करते हैं संविधान का, अगर उन्होंने संविधान का कोई उल्लंघन नहीं किया होगा दोस्तों, और अगर बाय the way किया भी है और बाकी लोग साबित नहीं कर पाए तो उनको हटाना बहुत मुश्किल है। और इनको हटाने के लिए दोस्तों एक महाभियोग प्रक्रिया चलाई जा, जाती है और अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ कभी भी, लेकिन ये महाभियोग प्रक्रिया क्या है इसको भी आपने पहले पढ़ रखा है। महाभियोग प्रक्रिया में दोस्तों बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज होती हैं, आधे से अधिक राज्यों की मंजूरी चाहिए होती है, दो तिहाई से ज़्यादा बहुमत चाहिए होता है दोस्तों दोनों सदनों में। तो ऐसी एक जटिल प्रक्रिया के बाद में ही राष्ट्रपति को जो है हटाया जा सकता है। इसका मतलब आप ये मान लीजिए मोटा मोटी कि राष्ट्रपति को हटाना बिल्कुल भी आसान नहीं है। अब दोस्तों हम लोग बहुत ज़्यादा जरूरी टॉपिक पर चलते हैं कि राष्ट्रपति के आखिर कामकाज कैसे हैं। कामकाज को समझने से पहले हम लोग ये समझते हैं कि राष्ट्रपति के कार्य क्या हैं। दोस्तों कार्यपालिका की जितनी भी शक्तियां हैं ना, उन सबके प्रमुख राष्ट्रपति होते हैं। इसका मतलब कार्यपालिका की जितनी महत्वपूर्ण कार्य हो गए दोस्तों, उनमें राष्ट्रपति के आ, क्या बोल सकते हैं, उनको परमिशन चाहिए होती है। अब राष्ट्रपति के लिए दोस्तों यहाँ पर एक कंडीशन थी पहले, काफ़ी समय पहले थी, उसको फिर संशोधित किया गया। आप ऐसे देखें कि राष्ट्रपति जो थे ना, उनके हर एक कामकाज के लिए दोस्तों मंत्री परिषद जो होते थे प्रधानमंत्री के, वो सलाह देते थे। मगर यहाँ पर क्या हुआ कि आप एक कंडीशन और जुड़ी हुई थी कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को मानेंगे मानेंगे, मतलब वो उसको मानने के लिए बाध्य हैं। जब मंत्री परिषद की सलाह मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य हैं दोस्तों, तो ऐसे में फिर राष्ट्रपति की आवश्यकता ही क्या रही, वो अपने दिमाग से क्या सोचेंगे। मान लेते हैं कि राष्ट्रपति सोच रहे हैं कि नहीं देश के लिए ये चीज़ अच्छी है, जबकि मंत्रिपरिषद बोल रहे हैं कि नहीं देश के लिए वो चीज़ अच्छी है। अब दोस्तों इनको बात तो उन्हीं की माननी पड़ेगी, तो ऐसे में राष्ट्रपति की जरूरत ही क्या है, सीधा उन्हीं से ही परमिशन ले सकते थे। तो ये इस बात पे ना बहुत लंबे समय तक की वाद विवाद चलता रहा, बहुत मतलब ऐसे कि अगर ऐसा ही है तो फिर राष्ट्रपति की आवश्यकता क्या है, क्योंकि हमें बात तो उनकी माननी पड़ती है, हम अपने मन से कोई फैसला ही नहीं कर सकते, हम अपने मन से कोई काम नहीं कर सकते, हमें उधर से ना प्रेशर दे दिया जाता है कि आपको यही काम करना है। बेसिकली वो प्रेशर नहीं होता दोस्तों, वो सलाह होती है, लेकिन उसको मानना पड़ता है। तो जब ये वाद विवाद चलता रहा ना बहुत लंबे समय तक, तो इस नियम में ना बाद में संशोधन किया गया कि सलाह को मानने के लिए बाध्य तो है, लेकिन अगर ऐसा लगता है राष्ट्रपति को कि जो मंत्रिपरिषद सलाह दे रहा है वो ठीक नहीं है दोस्तों, तो वो उन पर ना एक बार विचार करने के लिए वापस कह सकता है। मतलब ये दोस्तों कि मंत्रिपरिषद ने कोई सलाह दी और राष्ट्रपति को लगता है कि उनकी सलाह ठीक नहीं है, तो वो बोल सकते हैं नहीं नहीं ये सलाह नहीं मानी जाएगी, इसमें ये कमियां हैं वो कमियां हैं, आप ना अपनी सलाह पर विचार करो। अब ऐसे में मंत्रिपरिषद क्या करेगा, अपनी जो सलाह होगी दोस्तों उस पर आपस में विचार करेंगे, बातचीत करेंगे, देखेंगे हाँ हमारी सच में कोई गलती है क्या, कोई कुछ सुधारा जा सकता है। उनको जब मंत्रिपरिषद को वापस से लगेगा नहीं भाई हमने जो चीज़ दी थी वो हंड्रेड परसेंट ठीक थी, उसमें कोई दिक्कत नहीं, तो वो दोस्तों वही वाली सलाह फिर से दे देंगे। और जब वो सलाह दोबारा से देंगे तब राष्ट्रपति को यहाँ पर मानने के लिए बाध्य होना पड़ेगा। ये राष्ट्रपति के कामकाज की दोस्तों एक शैली है। ये क्या लिखा हुआ है, संशोधन के पश्चात पुनर्विचार करने के लिए वो बोल सकते हैं, कौन, राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद को बोल सकते हैं कि भाई आपकी जो सलाह है वो ठीक नहीं है, आप उस पर पुनर्विचार करें। लेकिन जो चीज़ मैंने यहाँ पर नहीं लिखी है वो ये चीज़ है कि अगर वो दोबारा से उनको सलाह वही भी दे देना तो दोस्तों राष्ट्रपति को बात माननी पड़ती है। तो आई थिंक आप ये बात समझ गए होंगे कि राष्ट्रपति जो हैं वो मंत्रिपरिषद की सलाह पर काम करते हैं। अगर उनको सलाह ठीक नहीं लगती है तो वो उस पर पुनर्विचार करने को कह सकते हैं, लेकिन अगर पुनर्विचार के बावजूद भी वो सलाह वापस आ जाती है तो राष्ट्रपति को उनको मानना पड़ता है। अब ये तो हो गया दोस्तों इनके कामकाज करने की शैली। अब हम लोग यहाँ पर दोस्तों आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि इनके पास में कौन-कौन सी शक्तियां हैं। लेकिन दोस्तों शक्तियों में भी यहाँ पर फिर से मंत्रिपरिषद की सलाह आ जाती है। देखें वैसे तो हम ये कह सकते हैं कि राष्ट्रपति को बहुत सारी शक्तियां प्राप्त हैं, लेकिन जो भी शक्तियां हैं वो दोस्तों औपचारिक रूप से, जैसे विधायी शक्तियां हो गई, विधेयक वगैरह बनाने के लिए लास्ट में उन्हीं के पास आना पड़ता है, साइन वगैरह कराना पड़ता है। कानूनी और आपात शक्तियां प्राप्त हैं, कानून में कुछ भी फेरबदल करना होगा तो राष्ट्रपति दोस्तों कर सकते हैं या फिर करवा सकते हैं। और भी अगर आपातकालीन शक्तियां होती हैं, आपको पता होगा कि अगर अचानक से कभी आपातकाल वगैरह लग जाए तो ऐसे में राष्ट्रपति की जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये सारी इनके पास पावर्स हैं और भी हैं, लेकिन अभी मोटा मोटी आप इतना समझो कार्यपालिका में इनको ये वाली शक्तियां प्राप्त हैं। लेकिन यहाँ पर फिर से एक कंडीशन लागू हो जाती है कि ये सारे काम भी वो मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही करेंगे, ठीक है। मंत्रिपरिषद अगर उनको सलाह देते हैं तो ही ये कार्य कर सकते हैं। अब आप कहेंगे जब फिर से मंत्रिपरिषद की बात आ गई तो यहाँ पर फिर राष्ट्रपति की जरूरत ही क्या है? तो देखिए दोस्तों, मंत्रिपरिषद में जो देखो प्रधानमंत्री होते हैं या उनके मंत्रिपरिषद होते हैं वो बहुमत प्राप्त किए होते हैं, है ना, उनको बहुमत प्राप्त होता है जनता से, मतलब जनता ने उनको चुन रखा होता है, बहुत ज़्यादा लोग उनको पसंद कर रहे होते हैं तभी उनको चुनते हैं, तभी तो वो जीतते हैं। अब वही लोग जब जीतेंगे तो वही तो उनको सलाह देंगे कि हाँ भाई ये ठीक है कि नहीं ठीक है, तो राष्ट्रपति को वो काम करने पड़ जाते हैं, ठीक है। तो ये तो इनकी एक और शक्तियों के रूप में कह सकते हैं कि इनको औपचारिक रूप से विधायी शक्तियां प्राप्त हैं, कानूनी और आपातकाल की शक्तियां प्राप्त होती हैं, लेकिन वो भी मंत्रिपरिषद की सलाह पर। लेकिन किंतु परंतु बहुत सारी चीज़ों को लगाने के बाद में दोस्तों हम ये देखेंगे कि राष्ट्रपति के पास में आखिर कौन कौन से विशेषाधिकार हैं। अभी तक मैं आप समझ पा रहे होंगे कि राष्ट्रपति को लगभग कोई शक्ति ना के बराबर मिली हुई ऐसा सोच रहे होंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। राष्ट्रपति के पास में बहुत सारी इंपॉर्टेंट वाली शक्तियां हैं जो दोस्तों अभी पढ़ना बाकी है, ठीक है। लेकिन इनसे पहले हम एक विशेषाधिकार के बारे में समझ लेते हैं जो राष्ट्रपति को है। कौन सा विशेषाधिकार होता है दोस्तों? सूचना प्राप्त करने का विशेषाधिकार होता है। क्या मतलब हुआ? देखो देश में क्या चल रहा है, देश में क्या चल रहा है इस बात की जानकारी राष्ट्रपति कभी भी प्रधानमंत्री या उनके मंत्रिपरिषद से मांग सकते हैं और उस पर जो है पुनर्विचार करने को कह सकते हैं, उनको सलाह दे सकते हैं, उनके साथ में और अच्छे तरीके से बेहतर कार्य करने के लिए दोस्तों जो है बातचीत कर सकते हैं। तो ये एक विशेष अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त है कि वो किसी भी विभाग से सूचना प्राप्त करने का अधिकार जो है रखते हैं। लेकिन सिर्फ यही एक ऐसा पावर नहीं है जो इनको प्राप्त होता है। इसके अलावा भी दोस्तों राष्ट्रपति को दो और विशेषाधिकार प्राप्त हैं। कौन कौन से हैं आइए देखते हैं और इनका वो कब कब प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको पहला वाला तो बता दिया कि मंत्रिपरिषद की सलाह पर दोस्तों पुनर्विचार करने के लिए राष्ट्रपति जो है उनको कह सकते हैं, अगर उनको ऐसा लगता है कि मंत्रिपरिषद ने जो सलाह दी वो ठीक नहीं है तो वापसी के लिए बोल सकते हैं, जैसा कि अभी बताया था। दूसरा जो है दोस्तों वो है राष्ट्रपति को वीटो की शक्ति प्राप्त होती है। अब ये वीटो क्या है तो देखिए दोस्तों, संसद में ना विधेयक पारित होते हैं। आपको पता होगा विधेयक क्या होते हैं। विधेयक मतलब जैसे किसी काम को करने के लिए दोस्तों एक पत्र प्रकार से उसमें सारे काम का ब्यौरा, डिटेल वगैरह, कोई नियम कायदे कानून जो कुछ भी होते हैं वो सब कुछ दोस्तों वहाँ पे बताए जाते हैं, मुद्रित किए जाते हैं। और उसके बाद में जो संसद, जो हमारी दोनों सदनें हैं वो दोस्तों उस पर विचार करती हैं, विमर्श करती हैं और ये देखती हैं कि हाँ ये कायदा कानून हमारे लिए अच्छा है। जैसे संशोधन विधेयक हो गया, कोई नियम कायदा कानून परिवर्तित करना है, किसी को धन की रिक्वायरमेंट है, किसी को किसी प्रोजेक्ट के लिए पैसा चाहिए, ठीक है, कोई और भी दोस्तों कोई नया कानून बनना है, आपने जैसे अभी देखा होगा ना उदाहरण के लिए तीन तलाक वाला जो कानून है, तो ऐसा कोई भी विधेयक दोस्तों जो भी होता है वो दोनों हमारी कार्यपालिका और जो विधायिका है दोनों उस पर विचार करती हैं, विमर्श करती हैं, आपस में एक दूसरे से बहस करती हैं और फाइनली बोलते हैं नहीं ये ठीक है।
अब जब सबको लग गया हाँ ये ठीक है, तो बोलते हैं विधेयक पारित हो गया है। मगर वो विधेयक पारित होने के बावजूद भी पारित नहीं होता है, क्योंकि फाइनली उस पर ना सिग्नेचर चाहिए होता है राष्ट्रपति जी का। अब राष्ट्रपति जी जब उस पर साइन करेंगे तो उससे पहले वो विधेयक को देखेंगे, सोचेंगे, समझेंगे और अपनी बुद्धि का प्रयोग करेंगे कि यह विधेयक सच में अच्छा है कि नहीं अच्छा है। अगर उनको लगता है विधेयक अच्छा है तो दोस्तों उस पर साइन करना पड़ता है उनको, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा लगा कि विधेयक ठीक नहीं है, लोगों को इससे कुछ नुकसान हो सकता है, देश के लिए अच्छा नहीं है, तो वो सारे विधेयक दोस्तों वापस से भेज सकते हैं और कह सकते हैं कि जरा इस पर पुनर्विचार करो, ये हमको तो ठीक नहीं लगा, यहाँ यहाँ पर हमें समझ में नहीं आया, तुम्हारे हिसाब से ठीक है तो देख लो। तो इसी विधेयक को वापस भेजने को दोस्तों यहाँ पर हम वीटो की शक्ति बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अब एक और चीज़ होती है कि जैसे संसद को लगा कि हमारे द्वारा जो भेजा गया विधेयक था वो ठीक था, उसमें कोई कमी नहीं है, या फिर अगर उनको लगा कि हाँ इस इस जगह पर कोई कमी है तो उसमें सुधार कर लेंगे, और सुधार करने के बाद में वो वापस अगर राष्ट्रपति जी के पास भेज दिए तो राष्ट्रपति जी अब मना नहीं कर सकते, अब वो हो गए हैं बाध्य, उनको उस पर साइन करनी पड़ेगी। लेकिन ऐसे में वो एक और जो है अपनी शक्ति का प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों, जिसको हम बोलते हैं पॉकेट वीटो। पॉकेट वीटो क्या होता है, वो उस विधेयक को अपनी जेब में डाल लेंगे और बताएंगे ही नहीं कि भाई हम इस पर अभी माने कि नहीं माने, वो बोलते रहेंगे कि हाँ ठीक है हम देख लेंगे देख लेंगे। तो ये पॉकेट वीटो होता है कि इसमें संविधान में ना समय सीमा नहीं तय किया गया है कि राष्ट्रपति जी जो हैं दोबारा से आया हुआ जो हमारा विधेयक है उसको कितने समय तक अपनी जेब में रखेंगे। वो हो सकता है दो दिन में करके दे दें, हो सकता है दो महीने में करके दे दें, या फिर छः महीने तक में जो है उसको रोक करके रख सकते हैं और उस विधेयक को पारित नहीं होने दें। तो I think दोस्तों आप ये जो वीटो की शक्ति है इसको समझ गए होंगे। वीटो की शक्ति मतलब किसी विधेयक को वापस भेज देना, ठीक है, और वही विधेयक जब वापस से आ जाए तो उसको अपने पास ही रख लेना, इसको बोलते हैं पॉकेट वीटो, ठीक है। तो ये आप समझ चुके होंगे। इसके अलावा दोस्तों एक और जगह है जो विशेषाधिकार है राष्ट्रपति जी का, वो है प्रधानमंत्री की नियुक्ति में। आपने अभी हाल फिलहाल में देखा होगा उन्नीस सौ नवासी से दोस्तों राष्ट्रपति जी जो है ना, उनकी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका होती जा रही है हमारे प्रधानमंत्री को चुनने में। ऐसे आइए अब इस पर बात करते हैं। देखिए वैसे क्या होता है कि जिसको विधायिका में बहुमत मिलते हैं उसके दल को, मतलब उसके दल के जो नेता होते हैं उनको दोस्तों राष्ट्रपति यहाँ पर जो है प्रधानमंत्री नियुक्त कर देता है। अब आप सोचेंगे कि इसमें नियुक्त करने में क्या दिक्कत है, जो मतलब वोट सबसे ज़्यादा पाएंगे उन्हीं की पार्टी के जो नेता रहेंगे, राष्ट्रपति जी तो उनको केवल नियुक्त करने की बात हो गई, उन्होंने सिग्नेचर कर दिया और बोल दिया, शपथ वपथ हो गई कि भाई यहाँ पर अब जो है आज से हमारे प्रधानमंत्री इस दल के जो नेता हैं वो हो गए हैं। लेकिन यहाँ पर अब राष्ट्रपति की भूमिका तब स्पेशल हो जाती है दोस्तों जब यहाँ पर गठबंधन की सरकार बने, और ऐसे में गठबंधन की सरकार में दोस्तों जो दो तीन पार्टियां हैं ना वो एक साथ हुई हैं, तो उनके तीनों चारों जितने भी जो दल मिल करके गठबंधन की सरकार बना रहे हैं उनके नेता आपस में बोले नहीं हमको प्रधानमंत्री बनाओ, हमको प्रधानमंत्री बनाओ, कोई बोलेगा हमको ज़्यादा बहुमत प्राप्त है, कोई बोलेगा हमको ज़्यादा बहुमत प्राप्त है। तो ऐसे में दोस्तों जब दो तीन प्रधानमंत्री हो जाते हैं बनाने के लिए, गठबंधन की सरकार जीती होती है, ठीक है, और जब गठबंधन की सरकार सत्ता में आ रही है तो उसी उन्हीं उन्हीं सब में से कोई एक ही तो प्रधानमंत्री बनेगा ना, तब राष्ट्रपति जो हैं वो अपने विवेक का प्रयोग करते हैं दोस्तों और उसके बाद में जो है वो जिसको प्रधानमंत्री नियुक्त कर देते हैं वो हमारे प्रधानमंत्री हो जाते हैं। आपको ऐसा बात शायद समझ नहीं आ रही होगी, मैं आपको बताता हूँ। देखो कैसे, जैसे आप ऐसे मान लीजिए कि ये एक अलग पार्टी है और ये अलग पार्टी है, ठीक है। इनके खाते में दोस्तों यहाँ पर 55 सीटें हैं और इनके खाते में दोस्तों यहाँ पर मान लेते हैं 45 सीटें हैं। दोनों को जीतने के लिए अगर कम से कम 100 सीटें होती तो वे जीत जाते हैं। तो मान लेते हैं कि दोनों लोग ना आपस में गठबंधन कर लिए और एक बड़ी सी सरकार बना लिए। अब ये जो बड़ी सरकार बनी दोस्तों, इसमें टोटल सीटें हो गई हमारी 100। अब ये बहुमत में आ गए क्योंकि इन्होंने अपनी सरकार आपस में मिल करके बना ली। अब देखो ध्यान से होगा क्या यहाँ पे कि इनके एक नेता होंगे दोस्तों, कोई मान लेते हैं कोई एक पर्सन है और इनके भी एक नेता होंगे, कोई पर्सन है, क्योंकि पार्टी में तो बहुत सारे लोग हैं, नेता एक है जो लीडर बनना चाहते थे, जो प्रधानमंत्री बनना चाहते थे। अब जरा इस बात को भी सोचें कि मान लेते हैं केवल अगर यही पार्टी जीतती तो कई सारे लोगों में जो नेता है वही तो प्रधानमंत्री बनता ना, और अगर यही पार्टी जीतती तो ये नेता बनते। लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब दोनों ने गठबंधन की सरकार बनाई तो उनको ना समझ में आएगा कि भाई हम नेता बने कि वो नेता बने। नेता मतलब दोस्तों प्रधानमंत्री बने, ठीक है, मैं प्रधानमंत्री की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो प्रधानमंत्री बनेंगे तो इनमें होगी कंफ्यूजन, या तो ये आपस में ये बोल दे कि भाई ठीक है आप बन जाओ, हम नहीं बन रहे, या फिर दोस्तों ये दोनों आपस में ये बोल दें कि हमको प्रधानमंत्री बना दो और आप जो है थोड़े समय बाद बन जाना, या फिर आप बनो ही मत। तो ऐसा तो हो सकता है, तब राष्ट्रपति को कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जब ये दोनों लड़ेंगे कि नहीं हमको बनाओ, हमको बनाओ, हमको बनाओ, हमको बनाओ, तब राष्ट्रपति अपनी बुद्धि का प्रयोग करके देखेंगे कि भाई किसको बनाना चाहिए, वो जिसका मन उनको करेगा वो उसको प्रधानमंत्री नियुक्त कर देंगे। तो आई थिंक आप दोस्तों ये समझ गए होंगे कि राष्ट्रपति की जो शक्तियां हैं वो कहाँ कहाँ पर प्रयोग में आती हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप ये कह सकते हैं कि हमारे देश में राष्ट्रपति की जो ज़रूरत है वो बिल्कुल ना के बराबर है, या फिर इंपॉर्टेंट रूप से आप कह सकते हैं कि देखो विधेयक पारित करने में जो है उनको बहुत ही कम राइट्स मिले हुए हैं, या फिर यहाँ पर जो है राष्ट्रपति जी मंत्रिपरिषद की सलाह से काम करते हैं, तो उनका अपना कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं है, ऐसा नहीं है। तीन बड़े बड़े रोल जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो कुछ इस प्रकार से हैं। सबसे पहला होता है ये कि अगर कभी अपने देश में इमरजेंसी लागू हो जाए तो दोस्तों ये जितना भी जो देश का कार्यभार है ना वो सारा राष्ट्रपति के कंधों पर चला जाता है। दूसरी बात ये है दोस्तों कि अगर कभी गठबंधन की सरकार जब सत्ता में होती है तो ऐसे में कभी भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है, कभी जो है सरकार भंग हो सकती है, कभी सरकार की सत्ता गिर सकती है। रीज़न क्योंकि गठबंधन की सरकार है, कोई भी अपना बहुमत वापस ले सकता है। तो जब ऐसी स्थिति में अगर अचानक से सरकार गिर जाए तो क्या होगा, क्योंकि वो तो चुनी हुई सरकार है, वो बीच में कभी भी गिर सकती है। लेकिन दोस्तों राष्ट्रपति जो है ना वो कभी भी हट नहीं सकते अपने कार्यकाल के खत्म होने के अलावा, तो वो सत्ता में मतलब वो शासन पर रहते ही रहते हैं। तो अगर कभी सरकार गिरी तो अचानक से देश में कौन आएगा, देश का कार्यभार कौन संभालेगा, तो हमारे राष्ट्रपति जी यहाँ पर काम आते हैं। इसके अलावा दोस्तों जब तक कभी स्थायी सरकार नहीं बन जाती, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा अस्थायी सरकार बन गई दस दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए, या फिर किसी और मामले में, अपने देश की बात नहीं कर रहा हूँ, कहीं और भी ऐसा हो जाता है, तो वहाँ पर अगर संसदीय व्यवस्था लागू है तो अगर प्रधानमंत्री सत्ता में नहीं है उस टाइम पर तो राष्ट्रपति के कंधों पर सारा भार फिर से चला जाता है। और इसके अलावा देश की दोस्तों बहुत ज़्यादा अहम भूमिका है, जैसे कि हमारे देश की तीनों सेनाएं, उनके दोस्तों जो सबसे अहम जिम्मा होता है वो राष्ट्रपति के ही कंधों पर होता है, तो आपको ये बात तो पता ही होगी। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि हमारे राष्ट्रपति जो हैं अपने देश के, वो एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं देश की सरकार को चलाने में, देश के शासन प्रणाली में। आप ये बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि यहाँ पर राष्ट्रपति जी की भूमिका बिल्कुल भी नहीं है। तो I think दोस्तों आप राष्ट्रपति जी के बारे में तकरीबन जितनी भी बातें समझ गए होंगे। इसके अलावा भी बहुत सारी राष्ट्रपति की जो कार्यकारी शक्तियाँ दोस्तों वो होती हैं, जिन पर अभी आपके इस क्लास में बातचीत नहीं की गई है। आगे आने वाली क्लासेस में दोस्तों आपको राष्ट्रपति जी के बारे में बहुत कुछ पता चलेगा और मेरी स्पेशल वीडियो सीरीज में भी आपको राष्ट्रपति जी के बारे में सारी बातें पता चलेंगी, जो कि मैं अभी हाल फिलहाल में शुरू करने वाला हूं। अगर शुरू कर चुका हूं और आप ये वीडियो बाद में देख रहे हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो सीरीज को देखें जहां पर मैं भारतीय राजनीति की एक एक बातें जो हैं करने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों बात करते हैं उपराष्ट्रपति जी के बारे में। हमारे देश में भी उपराष्ट्रपति जी का जो कार्यकाल होता है दोस्तों वो पाँच वर्षों के लिए होता है और इनका चुनाव ठीक उसी प्रकार से होता है जैसा कि राष्ट्रपति से होता है, मतलब जैसा कि चुनाव राष्ट्रपति जी के लिए होता है। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी बात है कि इनके निर्वाचन मंडल में दोस्तों विधानसभा के कोई भी सदस्य नहीं होते हैं। और दोस्तों अगर कभी जरूरत पड़े कि उपराष्ट्रपति जी को उनके पद से हटाना है तो राज्यसभा को दोस्तों एक विशेष विशेष बहुमत वाला विधेयक पारित करना पड़ता है और उस विधेयक पे लोकसभा की जो है ना सहमति जरूरी होती है, क्योंकि लोकसभा जब तक हाँ नहीं करेगी तब तक कि उपराष्ट्रपति को जो है ना उनके पद से हटाया नहीं जा सकता। अब आप कहेंगे कि उपराष्ट्रपति के कार्य क्या हैं, तो उपराष्ट्रपति के कार्य में सबसे पहला तो जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट बात है, वो यही है कि राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं। अध्यक्ष कहने मात्र से आप सारी बातों को क्लियर करके समझ गए होंगे कि अध्यक्ष कौन होता है, उनके क्या क्या कार्य रह सकते हैं राज्यसभा के लिए। लेकिन दोस्तों स्पेशल रूप से जो हमारे देश में उपराष्ट्रपति जी का जो पद है वो क्यों बनाया गया, देखिए हमारे देश में एक राष्ट्रपति होते हैं और राष्ट्रपति अगर यकायक कभी किसी प्रॉब्लम से कहीं विदेश चले जाएं या फिर कोई अगर बात हो जाए, उनकी मृत्यु हो जाए दोस्तों, या उनका पद कभी खाली पड़ा हुआ है कुछ समय तक के लिए क्योंकि चुनाव वगैरह होने में थोड़ा सा टाइम है या फिर कोई कारण से कोई इमरजेंसी पड़ जाए, तो दोस्तों अगर वो अपने पद पर अपना कार्यभार नहीं संभाल रहे हैं तो वो सारा कार्यभार जो होता है वो उपराष्ट्रपति को दे दिया जाता है और उपराष्ट्रपति के पास वो तब तक रहता है जब तक कि नए राष्ट्रपति का चुनाव नहीं हो जाता। तो इस प्रकार से उपराष्ट्रपति की भी भूमिका यहाँ पर महत्वपूर्ण है। ये कुल मिलाकर के राष्ट्रपति की गैर मौजूदगी में या गैर हाजिरी में अपना जिम्मा संभालते हैं। तो I think दोस्तों आप इनके बारे में भी जितनी जानकारी आपको चाहिए होगी वो समझ गए होंगे। बाकी बहुत सारी जानकारियां हैं जो उस वीडियो सीरीज में मिल जाएगी आपको। शायद आई बटन में लिंक दिख रहा हो, अगर दिख रहा है इसका मतलब मैंने वो सीरीज बना दी है, शुरू कर दिया है, और अगर नहीं दिख रहा तो आने वाले समय में आपको दिख जाएगा। इसके अगले video lecture में दोस्तों हम लोग बात करेंगे प्रधानमंत्री उनके मंत्रिपरिषद के बारे में, और उसके अगली वाली वीडियो यानी कि चौथे पार्ट में हम लोग बात करेंगे अपने स्थानीय सरकार के बारे में, स्थानीय प्रशासन के बारे में, स्थानीय कार्यपालिका के बारे में जो कि होती है, जैसे कि आईएएस आईपीएस के बारे में आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारी जो है अच्छी लगेगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप ये वीडियो अभी भी देख रहे होंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे कि आपने वीडियो को पूरा देख लिया और आपको वीडियो का कौन सा पार्ट जो है समझ में आ गया, कौन सा पार्ट समझ में नहीं आया। दिल खोल करके बताइए, क्योंकि मुझे आपकी बातें पढ़ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और आप यकीन करिए कि मैं आपकी हर एक सिंगल कमेंट को भी पढ़ता हूँ। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें, हंसते रहिए, देखते रहिए फुल ऑन गाइड।